आयो दोस्तों देखाते हैं आप लोगों को एक कीडा है बहुत बड़ा है जो इल्ली जैसा है पर इल्ली है या गाव में इल्ली कहते हैं जो प्योडों की पत्तियों को जो खाने का काम करती हैं देखने में खतरना के वहीं देखा रहा हूं आप लोगों को आसतोर से तो वीड लिखनेुकाम मिला यह स्कीडा तो अशनकी की तो देखने में जबर्दस ढम भी देखी दो इसने देखाते हैं पास से यह दिकराए ना भी आनक का यह बहुत बड़ा यह दोगा हो जाता है इस ताइब थोड़ा सा सर भी रहता है इस प्रकार से साप भी पाया जाते हैं इस तरीके के तो देखने में एक दम आश्चा चकीत है देखिए मैं उसको जूम करके दिखा रहा हूँ कि यह देखिए कि यह इस तरीके से पत्ती को दभाया हुगा और खारा है दोस्तो तो ठीक है दोस्तो ऐसे इंटिन बने रही और ब drawn ले दखाते हैं वीडियो अन वीडियो तो मेरे फिस चैनल को ज़रूर titre करें मैं दोस्तों लाइक अबस करें में ऐसी वीडियो दिखाने इंगर कंषी यह कचड़ को क्यों विदू में जो कहते हैं कमरा कीरा कहते हैं वो दिखाया था और यहाब है उभाधर नाक आखिए अजय के लें यह आंक यह ऐसा कि इसका आख भी देख रहा है और एसे ही कही है दोना दोन्ट तो तो मैं अभी लगा हूँ उड़दा तोड़ने को तो ये तोड़ रहा हूँ वो दिखाता हूँ ऐसे ही कई और भी किल्डे दिखेंगे तो दिखाएंगे हम लगा हूँ था क्योंकि हमारे केतों में तो कचड़ बहुत हैं दोस्तों नेनाई किये थे पर उसके बावजूद भी जो है कचड़ बढ़ चुके हैं और मेरे कोई दिक्कत हो रही है यहां पर उड़दा तोड़ने में तो उड़दा तोड़ते टाइम में ऐसे दिख गए किल्डे तो वही दिखा रहा था और भी अन्य चीज़ें है क्या दोस्तों क्या करो हमारे खेतों में तो यह कांस होते हैं बड़े-बड़े और साथ में बंटा जैसे दिखते हैं यह कौन से पौधे आगा हैं पता नहीं क्योंकि हमारे यहां तो ऐसे पौदे यह थे नहीं यह सब यूरिय-क खातु-कका डालते हैं उसी में सब प्यदवार हो गाएं और भी और दिखाते हैं जो केतों में अन्न होते हैं जैसे यह देखा होगा कभी यह केतों में देखा होगा है इस तरह दलहल टाइप कियो थे दाल कैसी ये इसको बोलते हैं हमारे गाओं में जुर जुरू दोस्तों जुर जुरू इसकी पहले यहाँ जब सुरू में सत्तर अस्ति के सतक में कहना चाहिए जब अन्य प्रकार की जो पैदावार नहीं होती थी तो ऐसे हम लोग इसी और इसी की इसी की दाल और रोटी बनाई जाती थे दोस्तों मस्त लगता इसकी दाल रोटी भी जिसने खाया होगा वो तो बता सकता है जो ना खाया होगा उसके लिए हम नहीं कह सकते क्यों हमने तो खाया है यह देखिए जबरदस्त पहुत है इसका अच्छी पैदावार होती है दोस्ते इसकी और सिहत के लिए अच्छा है पर अब समय के चलते जो लोग बाग दाल चामर सबजी में लग गए तो यह आते नहीं है वैसे हमारे पहले यह फूगा करता था इसी के चलते अभी भी है पैदा होती है इन चीज है इसको लगाते नह यहां को मिल रहा है इसमें थेतों में हैं अब ज्यादा मात्रम है जब कि यह उर्दा को तो लगा आएं तो उगा नहीं बताओ और यह जो है जो जूरुदू यह जहां ताहां देखना को मिलेंगी है कि जूरुदू यहां भी दिखे जाती है कि कचला जाधा है दोस्तों दिक्कत हो रही है उड़ता तोड़ने में यह नहीं नहीं तो की तो पर यह इस टाइब के ज्यादा हो और फली दिख रहे हैं क्योंकि वह इस टाइब के की जो है उन्होंने इसको खा चुके हैं इल्ली जो होती है कि ला पत्ति खाने वाली वह उड़त की पत्ति को भी खा गई है जिसके चलते देख सकते हैं महुत सी फटे फटे टाइब के बदिख्टे लिए पत्तिया जो है उड़त की का चुके है कि अब मैं सोच रहा हूंगी जल्दी से जल्दी फल्लियों को तोड़ा जाए जितना हो सके जोड़ी धूने में तो दिक्कत हो रही है जोड़ी है कि यहीं यह जो है चटक जाएंगे पूटक करें गिर जाएंगे फूटकर इसलिए मैं कचली में इनको धूंड़ने का काम कर रहा हूं कि कहीं मिल जाए एक दो फल्ली भी क्योंकि लगाए हैं दोस्तों तो कुछ तो मनाफ़ा हो पर इस बार पत्तियां जो है सब खागए हैं देख बहुत में हैं कुछ पौध ठीक छुटओ में तो फल्ली छो नहीं है गीले खा गए पत्तियों को कि अगरे इसकी तो कि आप झाल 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 झाल